हेलो नमस्कार साथियों, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल MAA ASHA E S POINT में स्वागत है। मेरे साथियों, आपका एग्जाम कैसे गया आप हमें कमेंट में बताएंगे। बाकी इस वीडियो में मैं आपको आ, आपके जो एग्जाम हुआ है हिंदी का सेट जे का जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, हिंदी सेट जे का जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सबको सॉल्व करने वाले हैं। इसीलिए आप लोग अपने अपने कॉपी मतलब अपने क्वेश्चन से मिला लेंगे कितना आपका सही हुआ है। बाकी अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे। ध्यान रखेंगे, आप अपना प्रश्न पुस्तिका सेट कोड देख लीजिएगा, उसके बाद फिर आप इसको मिलाइएगा, तब सही सही आंसर मिलेगा। नहीं तो जैसे कि set A B C D होगा तो इसका थोड़ा सा जो है ना जो क्वेश्चन नंबर है वो आपको अलग अलग मिलेगा। तो प्रथम क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन है कि सिपाही की माँ एकांकी में बिसनी चारपाई के पास बैठे मोढ़े पर बैठी क्या करती दिखाई देती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि सूत काटती हुई दिखाई देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरैया मन ताल का जल निम्न में कैसा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बी, यानी कि स्थिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, कि वैशाली महोत्सव का बीजारोपण निम्न में से किसने किया? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको जगदीश चंद्र माथुर जी ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंडक नदी का जल आ, तो सदियों से चंचल रहा, यह पंक्ति निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि जगदीश चंद्र माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुन्नी पठित पाठ के आधार पर निम्न में से कौन थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको बिशनी की बेटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फिर भी कोई कुछ न कर सका, छीन ही गया खिलौना मेरा, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ से लिया गया है? तो ये पुत्र वियोग से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यथार्थ के इस लेन देन का नाम ही संसार है, यह पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मलयज के द्वारा, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आठवां कि सूबेदार बोला लहना सिंह, सूबेदार बोला लहना लहना सूबेदारनी तुमको जानती है बुलाती है, जा मिल आ। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको डी हो जाएगा, यानी कि उसने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है नौवां कि आनंद मैंने जो धर्म चलाया था वह पाँच सहस्त्र वर्ष तक चलने वाला था, किंतु अब वह केवल पाँच सौ वर्ष चलेगा, क्योंकि नारियों को मैंने भिक्षुनी होने का अधिकार दे दिया है। यह उक्ति किस शीर्षक पाठ से लिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि अर्धनारीश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां कि क्रांति करना, सीखना और प्रेम करना तीनों पृथक पृथक क्रियाएं नहीं है, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ से है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए, यानी कि शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीणा पानी शब्द में कौन समास है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए, यानी कि बहुव्रीहि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानवता शब्द कौन संज्ञा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी, यानी कि भाववाचक। क्या हो जाएगा इसका? भाववाचक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह का कि हीरा शब्द कौन संज्ञा है। तेरहवां क्वेश्चन है कि हीरा शब्द कौन संज्ञा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि द्रववाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदहवां कि भारतीय शब्द कौन संज्ञा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि भाववाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रहवां कि सभा शब्द कौन संज्ञा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि समूहवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन कि भर का उच्चारण स्थान क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि ओष्ठ, भ भ ओष्ठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन की क का उच्चारण स्थान क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि कंठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टीन स्व का उच्चारण स्थान क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि दंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्थ के आधार पर संज्ञा के कितने भेद हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको डी यानी कि आठ भेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है कि जो स्त्री अभिनय करे के लिए एक शब्द क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको आ, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि अभिनेत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन कारक के कितने भेद हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए यानी कि आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भरपेट शब्द में उपसर्ग क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि भर। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री प्रतिनिधि शब्द में उपसर्ग क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि प्रति। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर कि वंदना शब्द में प्रत्यय क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि अना। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव ममेरा शब्द में प्रत्यय है क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि एरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्वेंटी सिक्स की कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि कवित्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट कि देशभक्ति शब्द में कौन समास है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन कि नील पीत शब्द कौन समास है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि अवयवी भाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी कि पंच प्रमाण शब्द कौन समास है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको थर्टी का सी द्विगु। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाभादास आ, किस कवि के समकालीन थे, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको यानी कि ए यानी कि सूरदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू कि भक्तमाल निम्न में कौन आ, किस कवि की रचना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको ए यानी कि नाभादास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुभद्रा कुमारी चौहान का निधन कैसे हुआ, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्टी थ्री का ए यानी कि कार दुर्घटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, उषा जा, आ, जादू टूटता है इस उषा का अब सूर्योदय हो रहा है, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता की है, जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि उषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंहासन पर बैठा उनके तगमे कौन लगाता है, यह उक्ति यानी कि उक्ति किस शीर्षक कविता की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि अधिनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन करी नंद अचमन लिन्हो मांगत सूर जुठनिया, यह उक्ति किस शीर्षक कविता की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि सूर के पद। नेक्स्ट क्वेश्चन है लगती लपकी कंठ बैरिन के नागिन सी, यह उक्ति किस शीर्षक कविता की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि कवित का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगदीश चंद्र माथुर की रचना निम्न में कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको थर्टी एट का बी यानी कि ओ सदानीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मल मलयज की रचना निम्न में कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि हंसते हुए अकेलापन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी का जूठन शीर्षक पाठ के रचनाकार निम्न में कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि ओम प्रकाश वाल्मीकि। नेक्स्ट क्वेश्चन है उद्गम शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि उत्जोड़ गम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हितैषी शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि हिते जोड़ सी बराबर हितैषी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगदम्बा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टी थ्री का ए यानी कि जगत जोड़ अम्बा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधपका शब्द में उपसर्ग क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको फोर्टी फोर का ए यानी कि अध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवगुण शब्द में उपसर्ग क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टी फाइव का ए यानी कि अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोहन पढ़ता है किस काल का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि वर्तमान काल। नेक्स्ट क्वेश्चन है रवि ने खाया किस काल का उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको खाया, तो इसका करेक्ट आंसर फोर्टी सेवन का, फोर्टी सेवन का हो जाएगा आपको ए यानी कि भूतकाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट का कि नरेश जाएगा किस काल का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भविष्यत काल, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टी एट का ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कबूतर छत पर बैठा है किस कारण का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टी नाइन का, फोर्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि अधिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी का कि बच्चे घर में है किस कारक का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको फिफ्टी का सी, तो इसका फिफ्टी का जो इसका आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सी यानी कि अधिकरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा ग्रहण करने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 41 का ए यानी कि विद्यार्थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीव्र बुद्धि वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि कुशाग्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है रात को पहरा देने वाले कौन पदबंध है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 53 का डी यानी कि क्रिया प्रबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काम में लगा हुआ आदमी कौन पदबंध है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 54 का बी यानी कि संज्ञा पदबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोसों दूर भागना मुहावरे का अर्थ क्या है? 55 का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि बहुत अलग रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 56 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि तुच्छ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह कौन है जो पड़ा रो रहा है, किस सर्वनाम का उदाहरण है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिफ्टी सेवन का ए यानी कि संबंधवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वर्ण शब्द का विशेषण क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टी फिफ्टी एट का ए यानी कि स्वर्णिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिन शब्द का विशेषण क्या होगा? फिफ्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको फिफ्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि दैनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आत्मा शब्द का विशेषण क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी का बी यानी कि आत्मिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी वन का कि भगत सिंह निम्नलिखित में किस देश में थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पंजाब में बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वात्सल भाव के सर्वोपरि कवि निम्न में कौन है? सिक्सटी टू का आंसर हो जाएगा आपको सी यानी कि सूरदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री जयशंकर प्रसाद किस वाद के कवि है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि छायावाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको डी यानी कि कर्म का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुत्र वियोग शीर्षक कविता कैसी रचना है? तो ये है आपको पुत्र वियोग है ना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी फाइव का ए यानी कि शोक गीत का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स कि कवित्री का खिलौना क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उसका पुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन कि भागलपुर विश्वविद्यालय में उपकुलपति पद पर निम्नलिखित में से कौन रहे हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? संभवतः इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि रामधारी सिंह दिनकर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है संपूर्ण क्रांति संभाषण किसने दिया? तो ये जयप्रकाश नारायण जी ने दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से गद्य कविता कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको हार जीत यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी नाइन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी का कि अधिनायक शीर्षक कविता कविता निम्न में से किस प्रकार की रचना है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सिक्सटी का ए यानी कि व्यंग कविता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उसने कहा था कहानी में किस युद्ध का उल्लेख है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि 71 का हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेम के पीर निम्नलिखित में से कौन से कहे जाते हैं, तो जायसी को प्रेम के पीर के कवि कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंदी के एडिशन निम्नलिखित में से कौन कहे जाते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि बालकृष्ण भट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तार सप्तक के संपादक निम्न में से कौन है, बस 74 का हो जाएगा आपको ए यानी कि अज्ञेय। नेक्स्ट क्वेश्चन है 75 का कि वाद विवाद संवाद की रचनाकार निम्न में से कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी फाइव का डी यानी कि जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा हिंदी साहित्य में किस धारा के अंतर्गत है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी सेवेंटी सिक्स का ये हो जाएगा आपको डी यानी कि ऐतिहासिक संस्मरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पराधीनता के कारण नारी अपने अस्तित्व की अधिकारिणी नहीं रही, यह उक्ति किस शीर्षक पाठ से है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको ए यानी कि अर्धनारीश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलसीदास का मूल नाम क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको राम बोला ए, 68 का ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी यानी कि वल्लभाचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है 80 साहित्य लहरी किसकी रचना है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सूरदास ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 88 का कि परिश्रम शब्द का विलोम क्या होगा, तो 81 का हो जाएगा ए यानी कि मेहनती। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आगामी सॉरी इसमें क्या हो गया, परिश्रम शब्द का विलोम, परिश्रम शब्द का विराम हो जाएगा, सॉरी बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 81 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आगामी शब्द का विलोम क्या होगा, आगामी का तो विगत हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर होगा 82 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृष्ण शब्द का विलोम क्या होगा, शुक्ल हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कमल शब्द का पर्यायवाची क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 84 का ए यानी कि सरोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है झंझट शब्द का पर्यायवाची क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको निकट, बवाल या आसानी या दूर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एट्टी, एट्टी फाइव का बी हो जाएगा बवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है 86 का कि शिव शब्द का पर्यायवाची क्या है, इसका करेक्ट आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 86 का ए यानी कि रुद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाठक शब्द क्या है, 87 का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए यानी कि पुल्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घी शब्द क्या है, 88 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको 88 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि पुल्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयुष शब्द क्या है, 89 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि स्त्रीलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गायक शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 19 का 90 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको बी यानी कि नेजोड़ अकबरावर नायक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 91 कि तिरिछ शीर्षक पाठ के रचयिता निम्न में कौन है? तो ये उदय प्रकाश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92 रोज शीर्षक पाठ के रचनाकार निम्न में कौन है? ये हो जाएगा अज्ञेय। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिपाही की माँ शीर्षक पाठ के रचयिता निम्न में से कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मोहन राकेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कड़बक्स शीर्षक कविता के कवि निम्न में कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधिनायक शीर्षक कविता के कवि निम्न में कौन है? तो ये रघुवीर सहाय होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांव का घर शीर्षक कविता के अनुसार पंचायती राज में कौन खो गए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंच परमेश्वर, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 कि गांव का घर कविता किस संग्रह से ली गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गांव का घर 97 का, इसका हो जाएगा आपको ए यानी संशयात्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98 कि कामायनी महाकाव्य के रचनाकार निम्न में कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 90 ए का जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 कि रामचरितमानस महाकाव्य के रचयिता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तुलसीदास, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट और अंतिमा क्वेश्चन है कि वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहली है, यह उक्ति किस शीर्षक पाठ से है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका ऑप्शन है ओ सदानेरा, त्रिच या रोज या अर्धनारीश्वर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। बाकी 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आपका कितना सही हुआ है आप हमें बताएंगे। बाकी अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी फास्ट में शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best.